हाय फ्रेंड्स, मैं हूं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को आज हम बात करने वाले हैं यूपीबीटी की कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसे कि आप लोग को बताया गया था कि आपका जो रिजल्ट है वो गाइस आ चुका है और कई सारे स्टूडेंट अपना रिजल्ट निकाले और निकालने के बाद कई सारे स्टूडेंट के रिजल्ट में कुछ इस प्रकार से देखने को मिला है, जैसे कि MW या फिर ग्रेस मार्क लगा कर आ गया है, या फिर ufm लगा दिया गया है, या फिर डबल ए लगा दिया गया है, या फिर नो, no record found बता रहा है। यानी आज मैं इनसे सारे रिलेटेड इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं कि ये क्या होता है, ये किसके कारण हुआ है आप सभी के रिजल्ट में। इनसे सारे रिलेटेड अगर आपको इस जानकारी के बारे में जानना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए हम बात करें, वीडियो से बढ़ने से पहले आप लोग को कुछ बातें बताना चाहता हूं। जैसे कि आप लोग को मैकेनिकल सिक्स सेमेस्टर की क्लासेस, फिफ्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट तैयार हो जाइए, सिक्स सेमेस्टर की क्लासेस एक धमाकेदार में स्टार्ट होने वाली है। आप लोगों की क्लासेस जल्द से जल्द आपको, अ, क्लासेस स्टार्ट कर दिया जाएगा। जैसे कि सभी सब्जेक्ट का जो आपका सिलेबस है उसको मैंने डिस्कशन कर दिया गया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, सारी क्लासेस आप जाकर वहाँ पे सिलेबस के बारे में पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे आपको दो या तीन दिन में आपको सारी क्लासेस यानी चैप्टर वन बाय वन आपको करवाई जाएगी क्लासेस। चलिए बात करें यहाँ पे इस डाउट के बारे में, तो जैसे कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं कुछ स्टूडेंटों का सबसे मेन इंपॉर्टेंट है, यानी आपका कई सारे स्टूडेंट का लगा है MW, यानी MW क्या होता है। गाइस मैं जैसे कि आप लोग को बता दूं कि MW हमारा क्या होता है, ये क्यों लगता है, तो ये क्यों लगता है कि जैसे कि क्या होता है कि सर्वर इशू, सर्वर इशू हो गया, या फिर इसे हम, इसका जो फुल फॉर्म होता है मैनुअल राइट वेटिंग की वजह से, मतलब वेटिंग, मैनुअल वेटिंग मतलब वो कॉलेज की वजह से कुछ ना कुछ कारण की वजह से हो सकता है उसका रिजल्ट में MW दिखा रहा है, या फिर बोर्ड से जारी नहीं किया गया उस सब्जेक्ट में, किसी किसी सब्जेक्ट में क्या होता है MW शो करता है, तो वहाँ पे उसका अंक चढ़ा नहीं होता है, उसकी वजह से आपका दो चार दिन में आपका रिजल्ट फिर से अपडेट कर दिया जाएगा। अपडेट करने के बाद आपका MW हट जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन आता है आपका डबल ए आता है, यानी डबल ए का मतलब क्या होता है कि सबसे गाइस में जैसे कि आप लोग को इसका दो रीजन हो सकता है, जैसे कि, अ, कोई भी स्टूडेंट गया यानी एग्जाम, एग्जाम ही ना दिया हो, ठीक है, किस तरह से यानी एग्जाम ही ना दिया गया हो तब तो वहाँ पे एब्सेंट दिखाता है। और दूसरा कारण हमारा हो सकता है कि जो एग्ज़ाम तो दिया गया है पर वो क्या होता है कि कॉपी वगैरह इकट्ठा समेटा जाता है। समेटने में क्या होता है, ऊपर का फ्रंट पेज या फिर कोई भी पेज क्या होता है उसमें का आगे का फट जाता है। इसीलिए आप लोग को बताया जाता है कि सबसे पहले वाले पेज पे और सबसे लास्ट वाले पेज पे आपका एनरोलमेंट नंबर लिख देना चाहिए। जिसके जिसके गाइस में आपको एब्सेंट दिखा रहा है, यानी ये इस प्रकार से आपका कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है, तो आप लोग इस तरह से नहीं किए होंगे, कुछ ना कुछ रीजन होगा या फिर हो सकता है आप एग्ज़ाम ही नहीं दिए होंगे। तो गाइस में जैसे कि आप लोग को जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम दिए हैं उनका भी कुछ दिनों में इस चीज़ के बारे में अपडेट कर दिया जाएगा और आप लोग कॉलेज से संपर्क कर लीजिए कि सर हमने एग्ज़ाम दिया गया दिया था, ऐसा ऐसा हमारे रिजल्ट में दिखा रहा है। अब चलिए देखते हैं ufm का मतलब क्या होता है। गाइस में जैसे कि आप लोग को बात किया जाए ufm का मतलब क्या होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे जैसे कि बात किया जाए ufm, तो ufm का मतलब क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे अगर गाइस पेपर एग्जाम देने गए, किसी भी सब्जेक्ट में चीटिंग कर लिए या फिर वहाँ पे कोई ऐसा इस प्रकार से चीटिंग से संबंधित या फिर नंबर वगैरह लग दिया लगा लिख दिए हैं, तो वहाँ पे ऐसा आपको देखने को मिल रहा है गाइस। जिस जिस सब्जेक्ट में आपका ufm लगा है गाइस यहाँ पे, तो ufm का मतलब यही होता है कि आप चीटिंग करते हुए पकड़े गए हैं या फिर आपके कॉपी पर कुछ ना कुछ रेड पेन से लिख दिया गया है, माइनस दे दिया गया है, प्लस नंबर, माइनस नंबर दे दिया गया है कि इस बच्चे को इस तरह से चीटिंग कर रहा था, चीटिंग करते हुए पकड़ा गया है, तो यहाँ पे ufm। तो बहरहाल आपका इस बार ufm नहीं लगाया गया है, बल्कि आपका no record found दिखा रहा है। रिजल्ट क्या दिखा रहा है गाइस, आपका no record found यानी एन एफ एम दिखा रहा होगा। कई भी सारे स्टूडेंट का no record found दिखा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग को इस, इस सभी चीज़ों का समाधान किस तरह से होगा, तो आप लोग कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए और कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए कि सर इस तरह से हमारा दिखा रहा है, तो वहाँ पे आप लोग को यूपीबीटी से वो कॉलेज से संपर्क रहता है, उन, उन लोगों ने बात करेंगे और बात करने के बाद आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका रिजल्ट जारी नहीं होगा, वो 10 दिन में अपडेट हो जाएगा गाइस, आप लोग को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो रिजल्ट आपका आ जाएगा। अब चलिए बात करें यहाँ पे जीरो जीरो यानी जीरो जीरो का मतलब क्या है, जहाँ पे कह-, कहने का मतलब कई सारे स्टूडेंट कहे बोले यहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा एग्ज़ाम भी दिया था, मैंने लिखा भी था, वहाँ पे जीरो जीरो मार्क दिखा रहा है। तो जीरो जीरो मार्क क्यों दिखा रहा है गाइस, जैसे कि आप लोग को पहली वाली बैच और आगे वा-, पहले वाले बैच के और पीछे वाले बेंच के, यहाँ पे अगर दोनों की कॉपी मैच की जा रही है मैच हो रही है तो आपका नंबर जीरो जीरो कर दिया गया है इस बार। इस बार ऐसा ही कुछ इस तरह से बदलाव किया गया गाइस, क्योंकि यूपीबीटी भी इस तरह इस बार टाइट हो चुकी है। तो यहाँ पे आप लोग को अगर जीरो जीरो मार्क्स दिखा रहा है तो भी आप कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए, सर मैंने एग्जाम दिया गया है, तो अपना आप रीचेक वगैरह करवा सकते हैं गाइज। यहाँ पे चलिए बात करें, यहाँ पे ये सारे डाउट तो हमारा क्लियर हो गया। अब कई सारे स्टूडेंट का ये क्लियर है कि सर एक नंबर एक सब्जेक्ट में या फिर दो सब्जेक्ट में हमारा ग्रेस मार्क लगाकर पास किया गया है। तो ग्रेस मार्क जैसे कि आप लोग को पता हो गया कि यहाँ पे जो हमारा पास मार्किंग होता है गाइज वो कितना होता है, सत्रह नंबर का, ठीक है। कितना होता है गाइस आपका सत्रह नंबर का। तो यहाँ पे बात किया जाए अगर आपका पंद्रह नंबर है, जैसे कि सोलह नंबर है, या फिर कहने का मतलब है, अ, सोलह नंबर, पंद्रह नंबर, चौदह नंबर, तो वहाँ पे क्या हो गया, अगर आपको एक सब्जेक्ट में या फिर दो भी सब्जेक्ट में अगर आपका बैक लगती है, थोड़े एक नंबर दो नंबर से बैक लग रहा है, तो आपको ग्रेस मार्क देकर पास कर दिया जाता है। उससे रिजल्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता है, ना कि आपका कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपका कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो गाइज आप लोग को ये जितने भी डाउट थे आई होप कि आप लोग को सारा क्लियर हो गया होगा। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। और किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप लोग कमेंट करिए और कमेंट करने के बाद उसका सोल्यूशन मैं ज़रूर बताऊंगा। तो बस गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।